मेरे प्याल बेन वाजी और मिंत्रों के से वाप आजम बात करने वाली रिफैक्सी फराउन डेड अमजी टैबलेट के बार में इस टैबलेट के अफ़दे का नुक्सानिश तुमा पुरी जनकर जाने वालोशे लिए दोस्तों बडे श्टार्ट करते हैं तो आप इसको बैक्टरियल इंफैक्शन में भी आप इसको ले सकते हो या फिर यूटिया इंफैक्शन हो गया है उसमें भी आपको डॉक्टर इसको लेने की सलाह दे सकता है या पिर वैगिनल डाइसिस होना उसमें भी आप इसको ले सकते हो डॉक्टर इसकी सलाह दे सकता है या गोना हो इना इसमें भी आप इसको ले सकते हो या PID हो ना इसमें भी डोक्टर आपको लेने की सलहाद दे सकता है और इसी के साथ साथ दोस्तों महिलो के कमर दर्द होना या फिर उनके पिछल स्पाइन के हिस्से में दर्द होना उसमें भी डॉक्टर इसको लेने की सलहाद दे सकता है और इसी के साथ साथ दोस्तों डॉक्टर इसको यूरीन इंफेक्शन में भी दे सकता है और इसी के साथ स इसको सलहा देने की दे सकता है और इसी के साथ साथ जुखाम हो गया हो उसमें भी डॉक्टर इसको लेने की सलहा दे सकता है या गोनोकोया लंग्स इंफेक्शन हो गये हो उसमें भी डॉक्टर इसको लेने की सलहा दे सकता है और इसी के साथ साथ दोस्तों सर्विटाइटिस यानि कि सूजन आ जाना, फेवडो पर सूजन आ जाना, पानी आ जाना, पस भर जाना, उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सला दे सकता है या पिनी मोनिया हो जाना, उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सला दे सकता है या बुखार हो जाना टाइफेड बुखार हो जाना बुखार बार बार उतरना बार बार चडना उसमें भी डॉक्टर इसको देनी की सलहा दे सकता है या ब्रॉनकाइटिस हो जाना, खांसी हो जाना, हाट रैक कम हो जाना, इसमें भी डॉक्टर इसको देनी की सलाह दे सकता है ताइफेट्स जादे हो जाना, इसमें भी डॉक्टर इसको देनी की सलाह दे सकता है या फिर Boronkitis यानि की सांस की नली में सूजन और एंठंस अपन हो जाना इसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाह दे सकता है या फिर Tifid Fever हो जाना Tifid Fever में होता क्या है? मास पेशियों में दर्द होने लगता है हाथ पेव में जलन सी मैसूस होने लगती है इसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाह दे सकता है ये भी वहाँ पर काफी अच्छा फाइदमन देखा गया है या दोस्तों फिर दोस्तों ENT infection हो जाना यानि कि आपके कान में अगर मौाद आ रही हो माद आ रही हो या फुनसी निकल गई हो उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाह दे सकता है या नोजिया हो गई हो बार बार जुखा मुरा उसमें भी आपको डॉक्टर देने की सलाह दे सकता है या दांतों में कहीं पस बन रहा हो उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाह दे सकता है या skin infection हो गया हो skin infection यानि allergy eating fungus हो गया हो उसमें भी doctor इसको देने की सलाद दे सकता है या bone joint bacterial हो गया हो उसमें भी doctor इसको देने की सलाद दे सकता है या tonsil हो गया हो आपने के बार देखा होगा जादे नजला होने के कारण या गले में एक खरास होने के कारण कभी कबाग आपके टॉंसिल होने लगते है उसमें भी ये काफी फाइदेमन सामने देखने को मिला है और इसी के साथ साथ आई इंफ्रेक्शन हो जाना या फिर आई फलूग जो अभी पीछे चला था वो हो जाना उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सला दे सकता है या चोट लग जाना इंजिरी हो जाना इंजिरी यानि की चोट लग गई हो कहीं से जखम हो गया और टांके नहीं सूक रहे हो उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सला दे सकता है दोस्तो अर्थराइटिस जोइंटे सूजन होना यानि कि जब अर्थराइटिस होता है उनमें सूजन आ जाती है उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाथ दे सकता है और इसी के सासथ इसकीन इंफेक्शन हो जाना चोटे चोटे टिक के इंफेक्शन हो जाना उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाथ दे सकता है या फिर आईवी इंजेक्सन लगाया हो कैनूला लगाया हो कैनूला निकालने के बाद उसका काम कंप्लेट होने के बाद वहाँ पर सूजन आ गई हो उसमें भी डॉक्टर इसको देने की सलाथ दे सकता है सकता है या फिर दोस्तों मेडल एयर इंफेक्शन हो जाना इसमें भी डोक्टर इसको देने की सलहा दे सकता है मेरे प्यारे भेनों भाईयों आपको दो बात विसेस रूप से ध्यान रखनी है नमबर वन अगर आप इस प्रोडेक्ट का यूज कर चुके हैं और आपको कोई भी परिशानिय किसी भी तरह के का अन्य शाय डिफेक्ट दिखा है तो घबराएं नहीं तुरंट इस प्रोडेक्ट को लेना बंद कर दे और अपने डोक्टर से संपर्क करें नमबर तू किसी भी परकार की अन्य मेडिशीन या किसी भी अन्य परकार का कोई भी परोडेक्ट अपने डोक्टर के सलहा के नहीं लानी चाहिए क्योंकि मरीज की पैशेंट की उमर अकोडिंग अंदर बोडी में क्या चला है क्योंकि दोस्तों हर आदमी के अंदर अलग-अलग हार्मोन्स होते हैं उनके हार्मोन्स के उपर, उनकी उमर के उपर, उनके वजन के उपर उनकी जाच करवाने के बाद डोक्टर दवाया देता है इसलिए दोस्तों पहले अपने डोक्टर से प्रामर्स यानी की संपर्प करें क्योंकि दोस्तों जान है तो जा है वरना सब मिटी समान है उमीद करता हूँ दोस्तों अब आप समझ गए दोस्तों तीरी फैक्सी फ्राउन डैड अब जी टैबलेट की फिल्फरमेशन फिल जानकरी तोस्तों अगर आप मेशल पहले ने तो शनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जानकरी इंटरनेट से ली गई है हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का परचान नहीं करते हैं किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले एक बार अपने डोक्टर से पूछे अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उप्योग करते है और आपको कोई साइड इफैक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी